जय श्री हरि। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे उस प्राचीन शिव मंदिर के बारे में जहां जीवित लड़की मूर्ति बन गई। वीडियो शुरू करते हैं। भगवान शिव के मंदिर भारत के अलावा और भी कई देशों में स्थित हैं। ऐसा ही एक प्राचीन मंदिर इंडोनेशिया में भी है। यह मंदिर प्रम्बानन मंदिर के नाम से प्रचलित है। इस मंदिर में भगवान शिव के साथ एक देवी की मूर्ति भी स्थापित है। इस मंदिर की सुंदरता और कलाकारी देखने लायक है और इस मंदिर की दीवारों पर बने हुए चित्र रामायण महाकाव्य को दर्शाते हैं। यह मंदिर इंडोनेशिया के जावा में स्थित है। इस मंदिर में भगवान शिव के साथ भगवती दुर्गा के रूप में रोरी जगरंग नाम की देवी को पूजा जाता है। इस देवी को पूजने का कारण एक प्राचीन कथा है जो कि इस प्रकार है। किसी समय जावा में एक राक्षस राज्य करता था। उसकी रोरो जगरंग नाम की खूबसूरत बेटी थी। बांडुंग बोंदोवोसो नामक युवक ने रोरो जंगरंग को विवाह का प्रस्ताव दिया था। रोरो जंगरंग को दिल से यह प्रस्ताव स्वीकार नहीं था। उसने सीधे तौर पर उस युवक को मना न करते हुए उसके आगे एक शर्त रखी कि उसे एक ही रात में एक हजार मूर्तियां बनानी होंगी। शर्त के अनुसार बांडुंग बोंदोवोसो ने नौ सौ निन्यानवे मूर्तियां बना दी और जैसे ही उसने आखिरी मूर्ति बनाना शुरू किया तब रोरो जंगरंग ने पूरे शहर के चावल के खेतों में आग लगवा दी, जिससे बांडुंग बोंदोवोसो को लगा कि उजाला हो गया है और उसने मूर्ति बनाना बंद कर दिया। इससे वह शर्त हार गया। परंतु जब बांडुंग बोंदोवोसो को इस बात का पता चला तो वह यह बर्दाश्त नहीं कर पाया और उसने गुस्से में रोरो जंगरंग को आखिरी मूर्ति बन जाने का श्राप दे दिया। अब मंदिर में उसी मूर्ति को दुर्गा मानकर पूजा जाता है। इंडोनेशिया के लोग इस कथा को रोरो जो रंग से संबंधित होने के कारण ही इस मंदिर को रोरो जंगरंग मंदिर के नाम से भी पुकारते हैं, जबकि हिंदू लोगों के लिए प्रम्बानन मंदिर आस्था का एक केंद्र बन चुका है। प्रम्बानन मंदिर इतना सुंदर है कि वहां की बनावट हर किसी को अपने मोह में बांध लेती है। मंदिर की दीवारों पर रामायण काल के चित्र भी अंकित किए गए हैं। ये चित्र रामायण की गाथा को भी बयान करते हैं। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.